हाय फ्रेंड्स, मैं आलोक कुमार आपके सामने एक नई वीडियो लेके आया हूँ। जिस, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था BIOS BIOS क्या है उसके बारे में आज मैं सारा डिटेल बताऊंगा। जो भी मेरे चैनल में नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। बेल आइकन इसलिए दबा दीजिएगा क्योंकि मेरी नई वीडियो जो आएगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और प्लीज़ video को पूरा देखिएगा, अगर पूरा नहीं देखिएगा, अगर स्किप कर दीजिएगा या फॉरवर्ड कर दीजिएगा तो उससे पता नहीं चलेगा कि आपने क्या मिस किया। इसलिए प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि video को पूरा देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है, चलिए video को और बड़ा ना बनाते हुए video शुरू करते हैं। ठीक है, देखिए ये मेरा लैपटॉप है। ठीक है, इस लैपटॉप में जैसे मैं BIOS निकालता हूँ उसके बारे में बता देता हूँ। ठीक है, लैपटॉप पूरा बंद है। ठीक है, लैपटॉप जब चालू करते हैं, जैसे मैंने चालू किया, ऑन करने के बाद यहाँ पर नीचे देखिएगा, नीचे देखिए वहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, press F two from setup और F twelve from boot menu. तो अब सबका अलग अलग लग रहता है, उसको ध्यान देना होगा, थोड़ा सा हल्का सा ध्यान देना होगा। जब वो पावर दबाते हैं तभी वो ऑप्शन कुछ सेकंड के लिए ही खुलता है और उसके बाद वो चला जाता है। ठीक है, तो वो थोड़ा सा ध्यान देना होगा, वो देख लीजिएगा, वो आपको पता चल जाएगा। ठीक है, देखिए अब यहाँ पर देखिए मेरे सिस्टम में क्या है, अभी सारा चीज़ इसमें पता चल रहा है कि देखिए टाइम अभी क्या हुआ है, डेट क्या हुआ है, वो बताया जा रहा है। ठीक, और इसमें डेट जो होता है वो पहले हम लोग लिखते हैं क्या, डेट मंथ ईयर। इसमें देखिए लिखा हुआ है पहले मंथ रहता है, उसके बाद डेट और उसके बाद ईयर। ठीक है, देखिए BIOS वर्जन है ना, BIOS वर्जन ए फिफ्टीन, ठीक, वो वर्जन है। वर्जन मीन्स जानते हैं जो प्रोग्रामिंग है उस कौन सा वर्जन है, कौन सा है, वो बताया जा रहा है। ठीक है, उसी तरह सबका है, जैसे मेरा सीपीयू टाइप क्या है, सब लिखा हुआ है इसमें। इसमें सिर्फ टाइम एंड डेट को छोड़ा के बाकी कोई चेंजिंग आप नहीं कर सकते, क्योंकि ये सिस्टम का है कि आपके सिस्टम में क्या-क्या प्रोग्रामिंग है वो है। आप टाइम चेंज कर सकते हैं, टाइम डेट चेंज कर सकते हैं, बाकी आप कुछ नहीं कर सकते हैं।
क्योंकि वो ऑलरेडी आपके सिस्टम में फिट है। ये तो हम कुछ चेंज अभी नहीं कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, सिस्टम को खोल करके अगर उसमें कोई चेंजिंग कीजिएगा तो वो चेंज होगा, ऐसे कोई चेंजिंग नहीं हो सकता है। ठीक है, सब चीज़ इसमें लिखा हुआ है। देखिए हार्ड डिस्क लिखा हुआ है एक हज़ार जी बी, एक हज़ार जी बी मतलब वन टी बी। ठीक है, तो उसके बारे में भी बताऊंगा जी बी क्या है, जी बी का जी बी मतलब होता क्या है, कैसे है, उसके बारे में भी बताएंगे। ठीक है, नेक्स्ट video में, अभी सारा डिटेल में बता रहा हूँ। ठीक है, अब हम लोग चले आएंगे एडवांस। ठीक है, एडवांस में इतने सारे अलग-अलग फीचर्स हैं जो कि आप इनेबल कर सकते हैं। अब मान के चलिए कि मेरा सिस्टम में यूएसबी अगर हम बंद कर देते हैं, यूएसबी जो बंद कर देंगे तो यूएसबी काम करना बंद कर देगा। अगर हम यहाँ पर इनेबल है उसे हम डिसेबल कर देंगे तो यूएसबी नहीं वर्क करेगा। बहुत कोई करके रखते हैं, आप यहाँ से भी चेंजिंग कर देते हैं। होता है कि सिस्टम में अगर कोई गया, भाई मेरा यूएसबी बंद कर दो, बार बार कोई कोई लगाता है, पेन ड्राइव लगाता है, ये वो करता है, बंद करना है तो BIOS में जाके भी आप बंद कर सकते हैं। और दूसरा भी ऑप्शन है, लेकिन आप BIOS के थ्रू भी बंद कर सकते हैं। ठीक है, ये जो ऑप्शन देख रहे हैं ये ये हार्ड डिस्क के बारे में बता रहा है। ठीक है, तो हार्ड डिस्क भी दो तरह के होते हैं, एक साटा हार्ड डिस्क, एक पाटा, और एक अभी आए हुए हैं यूएसबी हार्ड डिस्क। तो वो वो भी दो तरह के होते हैं, एक इंटरनल होता है और एक्सटर्नल। एक्सटर्नल जो बाहर से लगता है उसको एक्सटर्नल कहते हैं, और इंटरनल जो सिस्टम के अंदर फिट है। तो यूएसबी वाले में सिर्फ जो एक्सटर्नल जो बाहर से हम लगाते हैं वो हुआ एक्सटर्नल हार्ड डिस्क। ठीक है, इसमें आप अगर चेंजिंग कुछ भी करना चाहते हैं तो उसके हिसाब से चेंजिंग कीजिएगा। ठीक है, देख के, ऐसे नहीं कि बंद कर दिए बाद में भूल गए। देखिए इसमें पासवर्ड लगाने का है। ठीक है, BIOS में अगर पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो वो सिक्योरिटी में जा करके आप पासवर्ड लगा सकते हैं, जो कि खुल खुलने का सिस्टम जब खुलेगा तो खुलने के बाद फिर वो पासवर्ड मांगेगा, तभी आगे का प्रोग्राम वो चलने देगा, नहीं तो फिर वो नहीं चलने देगा।
ठीक है, देख लीजिए, एडमिन पासवर्ड सब चीज़ है, हार्ड डिस्क का भी पासवर्ड है, पासवर्ड लगाने के लिए है, ठीक। तीसरा ये बूट, बूट क्या होता है, ठीक है, बूट वो है, इसके द्वारा, इसके द्वारा आप जैसे computer को फॉर्मेट बोलता है ना, बहुत कोई बोलता है कि हमको फॉर्मेट मरवाना है, कैसे होगा, तो वो फॉर्मेट इसी के थ्रू होता है, माने बूट फाइल जो है इसी के थ्रू चलता है। जो सिस्टम में विंडोज़ लोड होते हैं वो इसी प्रोग्राम के द्वारा पहले उसको रन किया जाता है, तब वह बूट करेगा। ठीक है, देख रहे हैं, इसके बारे में भी बताएंगे और नेक्स्ट video में कि क्या-क्या है इसके अंदर, क्या-क्या मिलेगा, वो सारा चीज़ बताएंगे। अभी आपको सिर्फ मैं दिखा रहा हूँ कि ये ये चीज़ होता है, ठीक है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा अभी उसके बारे में बताने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा video बन जाएगा और एक बार में सब चीज़ सीख नहीं पाइएगा। ठीक है, तो ये देख रहे हैं आप। और लास्ट ये एग्जिट, एग्जिट मतलब बाहर निकलना होता है। तो बाहर निकलने से पहले अगर हम मैंने कोई चीज़ चेंज किया तो उसको सेव कर सकते हैं, ठीक है। तभी अगर मान लीजिए सेव नहीं किए और डायरेक्ट बिना विदाउट सेव का आप एग्जिट हो गए तो होगा क्या कि आपका तो वो प्रोग्राम जो आप सेव किए वो तो सेव नहीं हुआ, तो वो रहेगा नहीं, फिर वो फिर से आपको वो करना पड़ेगा। तो सेव कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए आपसे आपको पता नहीं था आप क्या चेंजिंग किए, हमको याद नहीं है, भूल गए, तो एक काम कर सकते हैं, सबके अंदर एक डिफ़ॉल्ट रहता है। डिफ़ॉल्ट मीन्स जैसा था पहले वैसे हो जाएगा, तो उसको डिफ़ॉल्ट किया जाता है, ठीक है। तो वो डिफ़ॉल्ट भी कर सकते हैं, ठीक है, जो कि लिखा, सॉरी सॉरी, इसमें डिफ़ॉल्ट्स जो है, ठीक है। और डायरेक्ट डिस्कार्ड कर दीजिएगा तो डिस्कार्ड हो जाएगा, सिर्फ सेव करने के लिए सेव है। और रीस्टार्ट, डिस्कार्ड करके रीस्टार्ट वो है, ठीक है। और ये सेव करके रिसेट है। ये तो हो गया। यहाँ से नीचे भी देख रहे होंगे, देखिए नीचे भी यहाँ पर देख रहे होंगे, ठीक है। F9 दबाते हैं तो F9 से भी आपका लोड डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, ठीक है। इंटर से सेलेक्ट है, और F ten from save, F ten अगर दबा दीजिएगा तो सेव हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। और वो हेल्प का ऑप्शन तो सबको ही जानते होंगे, एफ वन से हेल्प का ऑप्शन खुलता है। अगर नहीं जानते हैं तो बता दे रहे हैं, एफ वन से हेल्प का ऑप्शन खुलता है। और ई एस सी बटन से एग्जिट हो सकते हैं, वो शॉर्ट की है, यहाँ उतना दूर नहीं जा रहे हैं तो डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी समझ गए सारे चीज़, देख लिए। देखिए मैं एग्जिट यहाँ से डायरेक्ट करके भी दिखा सकता हूँ। मैं ई एस सी ये रहा, देखिए ई एस सी लिखा हुआ है, इसको भी दबाएंगे एग्जिट हो सकते हैं, ठीक है। देखिए हम बाहर निकल गए हैं और मेरा computer चालू हो रहा है, ठीक है। अब ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए मैं इतना ही कहना चाहूँगा। आज के लिए मैं इतना ही कहना चाहूँगा। आएंगे फिर नेक्स्ट video लेके, उस समय और इसके फीचर्स के बारे में बताएंगे बढ़िया से, क्योंकि video और बड़ा ना बन जाए उसके लिए मैं आज यहीं तक कर सकता हूँ, ठीक है।